इस वीडियो को देखने के बाद आप कभी भी आंवला के बीज को फेंकेंगे नहीं, जो खींच कर का अचार बनाते हैं या खट्टी मीठी चटनी बनाते हैं। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप कभी भी आंवला के बीज को फेंकेंगे नहीं। तो यहाँ पे अचार बनाने के बाद आंवला के बीज बचे हैं, उसे ले लिया और जो अचार साथ में ख़राब हो गए हैं, आंवला इस तरह से दाग हो गए हैं, सड़ रहे हैं, हल्का से दाग दागी आ गया है या फटे कटे हैं, रखे रखे ख़राब भी हो जाते हैं आंवले दो चार दिन में, तो इसे भी साथ में यूज कर लेंगे। तो इसे छोटे छोटे पीस में काट लेंगे और साथ में बीज भी रखेंगे, इसे फेंकेंगे नहीं। इस तरह से छोटे छोटे टुकड़े में काट लिया है। इस रेमेडी को बनाने के लिए आप सिल्वर वाले कढ़ाई का यूज कर सकते हैं या आयरन वाले। तो सबसे अच्छा जो होता है वो आयरन वाले कढ़ाई। तो हम यहाँ पे आयरन वाले कढ़ाई को गैस पे रख दिया है और यहाँ पे कोकोनट ऑयल लिया है, इसे तो एक छोटा कप लिया है तो सौ एम एल का है। इसमें नारियल का तेल डाल देंगे और साथ में डालेंगे यहाँ पे आधी कप से थोड़ा ज़्यादा है, मैंने यहाँ पे सरसों तेल लिया है। ठंडी का मौसम है तो सरसों तेल लिया है। और इसे गर्म हो जाने पर ये जो आंवला का बीज है उसे हम डाल देंगे तेल में। साथ में जो कटा हुआ आंवला है, ख़राब वाले जो काट कर रखे थे, उसे भी डाल देंगे साथ में तेल के साथ। और इसे एक बार चला लेंगे स्पून से। और तेल में जैसे जैसे उबाल आ रहे हैं, पूरा झाग ही झाग दिख रहा है तेल में, जैसा दिख रहा है कितना झाग भर आया है कढ़ाई में। तो आंवले को इसी तरह से तेल में पकने देंगे। जैसे जैसे पकेगा इसका कलर चेंज होगा आंवले का। देखिए आप स्टेप बाय स्टेप दिखा रहे हैं और बीच में चलाकर दिखाती हूँ आंवला कैसे डार्क हो गया है। इस तरह से हल्का देखिए हल्का काला काला हो रहा है। तो इसे हम 10 से 15 मिनट तक और पकाएंगे। और गैस के फ्लेम आपको दिखा देती हूँ, इतनी लो टू मीडियम रखा है, ज़्यादा हाई नहीं किया है। और 15 से 20 मिनट बाद ये बिल्कुल काला हो गया है। देखिए आंवला इस तरह से हो गया है और झाग उबल कर अपने आप ख़त्म हो गए हैं पककर। बिल्कुल ये जो तेल में पूरा जो आंवला का गुण है वो पूरा आ गया है इस तेल में। आप इस तेल को छान कर इसे स्टोर कर कर रख सकते हैं। आप अपने बालों में लगा सकते हैं या बच्चों को भी, जिसे बचपन से ही बाल सफ़ेद होने लगते हैं, डैंड्रफ हो जाते हैं या झड़ते हैं बाल बहुत ज़्यादा, और छोटे बच्चों को ज़्यादा आजकल समस्या आने लगा है और सफ़ेद भी होने लगते हैं, बच्चे ठीक से खाते नहीं हैं, विटामिन सी की कमी से बाल झड़ते हैं। तो आप इस तेल को आप लगाएंगे तो सारी समस्या दूर हो जाएंगे। तो आप इसे बाल की जगह हाथ पैर में भी लगा सकते हैं, इससे स्किन में ग्लो आएगा। ठंड की वजह से आप हाथ पैर जो ड्राई हो जाते हैं इस तरह से स्किन, तो आप इसे हाथ में भी लगा सकते हैं या चेहरे पर भी लगा सकते हैं और फिर आप इसे धो लें। इस तेल को लगाने के बाद स्किन में और ग्लो आएगी, शाइनिंग आएगी, बालों में लगाएंगे जड़ से मजबूत होगा, घना होगा, काला होगा और हेयर फॉल भी नहीं होगा।